नमस्कार दोस्तों, kadianscooking में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ chocolate sauce और ये हम बनाने वाले हैं कोको पाउडर से। तो ये बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है। जब भी आपको chocolate sauce बनाना है अपनी रेसिपीज़ के लिए तो इस तरीके से आप बना सकते हैं, बहुत ही झटपट बन जाता है। तो एक बोल में मैंने ले लिया है पाँच चम्मच चीनी, आप पिसी हुई चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद में हम डाल देंगे एक चम्मच मैदा। मैदा डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अच्छी सी थिकनेस और बाइंडिंग के लिए हमारे chocolate sauce में। और तीन चम्मच हम ले लेंगे कोको पाउडर। तो किसी भी अच्छी ब्रांड का कोको पाउडर हम ले लेंगे और ताकि टेस्ट जो है वो भी अच्छा ही आए। और इन तीनों ड्राई चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ microwave में। तो अगर आपको गैस स्टोव पे बनाना है, microwave में नहीं बनाना है, तो सेम प्रोसेस ही आपको कर लेना है। और जब ये तीनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी उसके बाद में हम दूध को गर्म कर लेंगे एक पैन में। तो एक कप आपको ले लेना है दूध, और दूध फुल फैट वाला ही होना चाहिए, फुल क्रीम दूध है। और ये मैंने डाल दिया है microwave के सेफ बोल में। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच बटर। अब इस दूध को हम एक मिनट microwave कर लेंगे तो इसमें दूध गर्म भी हो जाएगा और जो बटर है वो भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। और ये आप देख सकते हैं बटर भी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो अब जो ड्राई चीज़ें हमने मिक्स करके रखी थी वो हमें डाल लेनी है। ये हमें बैचेस में ही डालना है, पूरा एक समय पे नहीं डालना है। तो बस थोड़ा थोड़ा डालें और अच्छी तरीके से मिक्स कर लें, क्योंकि कोको पाउडर और मैदा बहुत ही जल्दी इनमें लम्स बनने लग जाते हैं जब हम इसे दूध जब गर्म होता है उसमें डालते हैं तो। तो बस थोड़ा डालें, अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। जो गुठलियाँ बनती जा रही हैं उन्हें अच्छे तरीके से मैश करते हुए मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये सबसे आसान वाली रेसिपी है जिससे आप chocolate sauce घर पे बना सकते हैं। और आज मैं ये cake के लिए तैयार कर रही हूँ, तो अगर आप भी इसी तरीके से बनाएंगे तो आप यकीन मानिए cake पे ये बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। तो एक सिंपल से बेसिक के cake को बहुत ही अच्छा टेस्ट देने के लिए chocolate sauce अगर इस तरीके से तैयार करके और फिर आप डालेंगे ना तो cake का जो टेस्ट है वो भी अच्छा हो जाएगा और उसका जो लुक है वो भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा। बाकी आप अपने बहुत सारी रेसिपीज़ में इस chocolate sauce को ट्राई कर सकते हैं। तो ये भी आप देख सकते हैं पूरा मैंने बैचेस में डाल करके मिक्स कर लिया है। अभी ये बहुत ही पतला है, लेकिन जब हम इसे microwave करेंगे, आपको दो मिनट के लिए microwave कर लेना है। मेरा microwave 900 वाट का है, तो अगर आपका कम ज़्यादा का हो तो टाइम अकॉर्डिंगली आप एडजस्ट कर लें। तो दो मिनट में ये मैदा जो है अच्छे से इसमें पक जाएगा और आप अभी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं ये कितना थिक हो चुका है। और अगर आप गैस स्टोव पे से कर रहे हैं तो आपको लगभग तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा लो हीट पे लगातार चलाते हुए।
इसे हम बना लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये कितना थिक बना है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि वो भी इस आसान सी chocolate sauce को ट्राई कर सके और अपने भी cake को बहुत ही अच्छा सा ट्विस्ट दे सकें। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की आसान और अच्छी वाली वीडियोस आप मेरे चैनल पे देख सकें। और फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप इस chocolate sauce को अपनी कौन सी वाली रेसिपी के लिए ट्राई कर रहे हैं। Thank you for watching, stay connected.